Hello everyone, welcome to Git Academy. एक बहुत ही important aspects जो कि किसी भी exam के पहले किसी भी student को execute करना चाहिए अपने preparation के दौरान वो है test, mock test. तो आज मैं उसी test के बारे में आप से बात करने वाला हूँ और Airport Authority of India में जो junior executive का post आया है, air traffic control. उसमें भारी संख्या में काफी सारे students preparation कर रहे हैं. लेकिन ये preparation तब तक अधोरी है, जब तक आप इसका mock test में अपना status एक बार खुछ से पता ना कर ले. तो इन सब के लिए काफी सारे mock test जो अभी भी अविलेबल है, लेकिन Git Academy का mock test एक different mock test है, जिसमें आपको exam pattern के अनुतार अनुसार बहुत ही अच्छे questions के level के साथ हमारा mock test जो है वो आज की date में launch हो रहा है. तो मैं आपको इसके important aspects जो की mock test में होने वाले हैं, उसके बारे मैं पुरी इस वीडियो में बताता हूँ. ध्यान से इस वीडियो को देखेगा और end में decision लीजिये का कि आपको ये mock test पसंद आया या फिर नहीं आया. जो भी आपकर decision होगा, उसको इस comment section में comment कर सकते हैं, या फिर मैं आपना phone number भी दूँगा, वहाँ पर आपके आपके आपसे जो भी queries इस वीडियो को देखने के बाद बन रही होगी, वो queries भी आप पूछके, इस mock test के लिए आपना registration करवा सकते हैं, ठीक है? तो मैं आपको बता दू कि हमारा online mock test series, जो कि Airport Authority of India Junior Executive ATC के लिए complete details के साथ, आज मैं आपके सामने रख रहा हूँ. तो हमारा भी course available है, और हमने भी preparation करवाया है, काफी students हमारे साथ भी preparation कर रहे हैं, gate academy के विमान बैच के साथ. उन सारे experience के लिए भी ये mock test बहुत ही important है, अगर उन में से कोई विध्यारती अभी इस वीडियो को देख रहा है, तो definitely आप इस वीडियो को end तक देखेगा, और उसके बाद फैसला लीजिएगा कि ये mock test आपके लिए कितना important हो सकता है exam के पहले. तो यहाँ पर exam pattern की बात करें, ये pattern फिर से में क्यों दिखा रहा हूँ, क्योंकि कारण ये है कि आपको इस pattern से idea लगेगा कि हमारा mock test इसी pattern पे based है, जिसमें आपके पस कोई भी negative marking नहीं रहेगा, आपके पस English language, general intelligence, general aptitude, numerical ability, general knowledge और awareness के जो questions का marking scheme यहाँ पे लिखा हुआ हुआ उसी marking scheme पे आपको questions के pattern हमारे mock test के test portal में मिल जाएगा, जिसमें आप देख सकते हैं कि part A में आपके पस English के 20 marks के question होगे, general intelligence के 15 marks के question होगे, general aptitude के 15 marks के question होगे, और general knowledge के 15 marks के question होगे, total जो आपका part A है वो 60 marks का होगा, और 60 marks को आपको 60 minutes में खदम करना है, तो इसका मतलब है कि अगर आप physics and mathematics वाले part पे जाते हैं, जो कि 11-12 का part है, उसमें आपके 60 marks होगे, और उसको भी आपको 60 minutes में end करना है, तो total आपके पास 120 minutes में 120 questions आपको करना है, और कोई भी negative marking नहीं होगा, so same इसी तरीके का pattern जो airport authority of India, ATSC, जो आपको exam, final exam में देखने को मिलेगा, उसी pattern पे हम हमारा ये mock test भी based है, और इस mock test में मैं किन-किन बातों का बड़ा important तरीके से ध्यान में रखा हूँ, वो है ये जो आपका exam pattern है, इसी exam pattern पे ही आपका mock test होगा, जो भी आपका marks होगा, वो आपको visible होगा, हमारे test portal में, जो भी आपके wrong answer होगे, वो भी visible होगा, उसके साथ साथ जो भी इस चीज़ का correct answer होगा, correct explanation होगा, वो भी आप हमारे mock test के जो test portal है, उसमें जा के देख सकते हैं, तो आपका status पता चलेगा, आपका mistakes पता चलेगा, mistakes को आप rectify कर सकते हैं, answers में क्या चीज़े लिखी गई है, वो आपको पता है या फिर नहीं पता है, आपको अगर न student prepare कर रहें, उनको इन सब चीज़ों पर एक बार अपना, एक बार appear होना चाहिए, और अपने status को एक बार देखना चाहिए, कि आप कहां पर stand करते हैं, actually, है न, तो यहाँ पर English की बात करें, तो यहाँ पर reading comprehension के questions मिलेंगे, close test के question मिलेंगे, sentence improvement के question मिलेंगे, idioms and phrases के question और synonym, entonym आपको देखने को मिलेंगे, अगर हम लोग reasoning की बात करें, तो reasoning में आपको जो important part है reasoning का, वहाँ से question मिलेंगे, जैसे कि seating arrangement के question मिलेंगे, puzzle, direction test, blood relationships, silogism और उसके बात coding, decoding के questions आपको देखने को मिलेंगे, aptitude की बात करें तो data interpretation, measurement, mensurations, time, speed and distance, time and work, SI and CI, ratio proportion के questions देख देखने को मिलेंगे, general awareness में आपको quality, economics, history, geography, general science, current affairs के questions देखने को मिलेंगे, mathematics में आपको binomial distribution, probability limits, differential equation, integral and differential calculus, matrices, complex numbers के questions देखने को मिलेंगे और अन्तीम में जो physics सबसे important है, जिसमें आपको 30 मास केन करना होता है, उसमें आपको मिलेगा units in measurement, mechanics, gravitation, work, electrostatics, current electricity, magnetism, magnetic effects of current optics, atomic structure, logic gates and communication system ये आपका syllabus होगा और इसके according आपको question paper में questions देखने को मिलेगा अब बात करते हैं कि ये जो mock test है, इसके लिए आपको gate academy live app में मिलेगा या फिर इसके लिए कोई test portal अलग है, येस, इसका test portal अलग है, जिसका link पे इस video में दे दूँगा इसका test portal है, आपके पास online test series dot gate academy dot go dot in तो आप इसको देखन से देख लिए क्योंकि आपको mock test में login इसी के थुरू करना है, तो एक बर और मैं बढ़ता हूँ, यहाँ पर online test series आप google में जाएं, वहाँ पे लिएके online test series dot gate academy dot go dot in तो आपको test portal मिल जाएगा, वहाँ पे अपना registration करके, इस particular mock test को register करवा के, आप वहाँ पे अपने test में appear हो सकते हैं, ठीक है, तो अब हम बात करें कि finally, कि यह mock test का validity कितने दिन का है, और इसका test की costing क्या है, तो airport authority of india में जो ATC का mock test gate academy ने आज launch किया है, उस test का, जो pricing है, वो है 399 including GST, मतलब 399 रुपीज including GST, GST आपको अलग से देने की जूरत नहीं है, और इसकी validity 3 month की है, इस mock test में आपको मिलेगा 10 mock test, जिसमें आप appear हो सकते हैं, और अपने आपका एक अच्छा सा status जो है, कि आप कहां stand करते हैं, अच्छे से अपने आपको access कर सकते हैं, कि आप किस जगा पे stand करते हैं, और इंडिया लेवल पे, क्योंकि काफी student इस mock test में appear होते हैं, तो एक normalized marks जो है, वो सभी students का compare करके आपको देखने को मिलेगा, उससे आपको अपने status का पता चलेगा, अपनी कमी की पता चलेगा, और test के माहल में appear होने के बाद, आप किस तरीके से अपने आपको cool रखके exam दे सकते हैं, ये भी आपको धीरे धीरे, जैसे जैसे आप एक एक करके mock test देते रहेंगे, वैसे वैसे आपको idea होते रहेगा, तो ये जरूरी है कि exams के पहले एक बार आप mock test में कम से कम अपना presence जो है, एक बार देख लें कि आप mock test में दे या फिर final exam में दे तो कौन-कौन सी चीज़े आपको भैवीत कर सकती है, और कहां-कहां पर आप test का advantage ले सकते हैं, या फिर questions का advantage ले सकते हैं, इससे आप एक अच्छी strategy बना सकते हैं exam के पहले कि हाँ मेरा ये वाला part strong है, तो मैं इसको प है, तो इस तरीकी की एक अच्छी सी planning आपको exam, final exam में advantage देगी, आपका confidence बढ़ेगा, आपका analytical part जो अभी से आप करके रखेंगे, उससे आपका sequence of questions कैसा लेना है, वो बढ़ेगा, marks गलत कैसे होते हैं, कौन सा concept आपको नहीं आता, ये सभी चीज़े एक proper analysis के साथ, अपने copy म note down कर लेना हर test के बाद, ठीक है, तो आप से को, इस से related कोई भी doubt है, तो आप इस number पर call कर सकते, 9755662248, 9713113156, 9770839100, so मेरी तरफ से all the best, सारे aspirants को, क्योंकि बहुत जल्द आपका attentivity exam का date है, जो है 27th of July, में भी exam उस समय हो जा, अगर नहीं होता है, तो बहुत अच्छा advantage आपको मिलेगा, हम test portal में कुछ और test जो है, उसमें add कर देंगे, अगर exam नहीं होता है, और exam हो जाता है, तो आप इन 10 test के सारे अपने preparation को एक अच्छा level दे सकते हैं, क्योंकि questions बहुत ही अच्छे हैं, इस mock test में, आप एक बार इसमें register करके, किसी एक particular first mock test में आपएर होके आपको जरूर से यह feel होगा, this is very good for you, okay, thank you, take care and bye-bye.